कि यह जो देखते हैं exercise 6.3 का question number 3 question number 3 में हमारे पास संब्लम ABCD जिसमें ABC सबांतर है DC के के विकर्ण की संब्लम के विकर्ण की बात कर रहा है AC और BD AC और BD प्रस पर O पर परतिछेट करते हैं यह निके O बिंदू पर परतिछेट करते हैं तो दो तिर्पुजों की समरूपता कसोटी का परियोग करते हुए दर्शाये की OA बटे में OC और OB बटे में OD यह आपस में बराबर है तो तिक्पुजों की सम्रूपता कसोटी का प्रयोग करते हुए हमें यह दिखाना है अब पहले पहले तो एक बात देखें कि हमें दिखाना है O A बटे में O C बराबर है O B बटे में O D तो आप यहां से एक चीज़ समझें कि O A और O C यह हमें लिख दिया O A लिख दिया और O C लिख दिया देकर दूसरा हमें O B और यहां पर है O D A उच्छा है यहां पर हम D कहीन रहुत हैं तो कहीं ने कहीं जो covering वह होगी maturity O A B तो यहां पर दूसरी दाछी को सिदिया और पीछी यह वह पॉगी पीक्षे ऊसकते है है पॉंइंट आगे पिछ हो सकते हैं समरूपता के लिए लेकिन तिरभुज ओ ओ एबी यानिकर ऑप इस और पास आपस ABCD एक सवलम है जिसमें AB समानतर है DC के और क्या है कि ACA और BD प्रेस पर बिंदू पर परतिशेत करते हैं यह हमने लिख दिया है अब आप देखें कि एक तो यह वाली त्रिपुज है और एक यह वाली त्रिपुज है अब AB और DC समानतर है और यह हमारे पास एक त्रियक यह वाली कोण रहा है तो यह वाला कोन और यह वाली को ब्रापर होंगै इसको अगर हम नाम एक कोन एक देदे और कोन दो दे तो हम कैसे हुत एक ब्रापर है कोन दो कैसे एक आंत्र कॉर कि इसी तरह से A, B और D, C आपस में समांतर है तो ये भी एक तिरिया ग्रेक है तो यहां पे हमारे पास ये वाला कॉर्ण और ये वाले कॉर्ण बराबर होगे तो इसको अगर हम नाम देदें कॉर्ण तीन इसको मैं ऐसे कर देता हूँ और इसको चार तो कॉर्ण तीन और कॉर्ण चार बराबर होगे आपस में और ये देखो ये वाला कॉर्ण और ये वाला कॉर्ण तो बराबर ही है आपस में तो कि शिर्शा भी वो कॉर्ण है इसको मैं अगर नाम देदू कॉर्ण पांच और कौन 6 बराबर है यह हमारे पास खिर्शव इमूग को है अब हमें पता है कि एक तिर्बुज के तीन को दूसरी तिर्बुज के इन संगत कोनों के बराबर है तो तिर्बुजें कैसी होगी सर्वामसंग समरूप होगी सर्वाल संग नहीं, समरूप होंगी तो यानि कि ये दोलों तिरपुजे आपस में समरूप है अब लिखेंगे देखो कैसे हमारे पास कोन एक, कोन दो के बराबर है कोन एक हमें कहा से मिल रहा है एक पॉइंट से तिरपुज ए और कोन दो मिल रहा है हमें C से तब दूसरी तिरबुज के लिए C अब कौन 3 बरापर है? कौन 4 अब बीच में देखो 5 और 6 गनों O है यगनों को बरापर है यहां तो बीच में O लिख सकते हैं O यहां पर भी O यह इसके लिए O और यह इसके लिए O तीसरा point हमारे पास B बज़ी है तीन कौन और चार कौन बरापर थे तो तीन कौन हमें B से और चार कौन हमें D से तो यह हमारे पास दो तिर्बुजें कैसी होगी समरूप होगी यहाँ पर हमारे पास दो तिर्बुजें समरूप होगी क्योंकि तीन कौन हमारे दूसरी त्रुश के 3 कौन के बढ़ाबर है कर जैंचे तो यहां पर हम क्या लिख सकते हैं कि कों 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 समूपता कसोटी के नुसर है यह हमारे पास कहां से प्राक्ट हूआ है इस कसोटी से प्राक्ट हूआ अब देखो तिर्गुजे अगर संगरूप है तो संगत गुजाय समानुपाक में होगी यादिके A, O, बटे में C, O बराबर होगा हमें जो प्रूब करना है वही ले लेते हैं वैसे तो आप तिनों लिखना चांगे दिख सकते हो O, B, बटे में O, D बराबर है O, B, O, D तो यह पार्ट है हमारा इसमें जो ले जाते हैं A, O, बटे में C, O, बराबर है O, B, बटे में O, D A, O को लिख देंगे O, A इसमें कोई फर्ट नहीं पड़ता C, O, को लिख देंगे O, C, बराबर है O, B, बटे में O, D हैंस प्रूब यह हमें प्रूब करता था तो बिल्कुल एजी कोशन है आपको सिर्फ कोंसेक्ट समझ में आना चाहिए अगर आपकोंसेक्ट ठीकन से समझ जाते हैं आपको कोनों के बारे में पूरी जानकारी है समानतर एखाओं से समंदित और कौनों के बीच में जब कौन बंते हैं और किस प्रकार के कौन बंते हैं उनकी आपको पूरी जानकारी है तो बड़ी असाने से आपने कोशन को सोल कर ले Thank you very much